मारा जी भक्ति क्या है ज्ञान क्या है और दोनों का क्या अंतर है रफाकर के बताईए ऐसा है कि भगवान तो दोनों में है भक्ति में भी और ज्ञान में भी तो हमारी पसंद का रूप धारण करके भगवान भक्ति में आखे है इसने भक्ति में उनका अलुब्र है हमको जैसे भगवान अच्छे लगते हैं सुन्दत मदोर श्रीनवाद श्रुपादो बाकसन्य कारो ने जल दी वह इसे भगवान हमारी प्रुप्ति में उतर के आते हैं और हमारे उपर अनुग्र करते हैं तो हमारी पसंद के भगवान हमारे मन में आकर हमारे साथ प्रेप करते हैं इसका नाप होता है भक्ति और जैसे है भगवार, हमारे जिए उनको कोई अगले बदलने की जरुवत नहीं पड़ते हैं, जैसे है भगवार, वैसे हमारे शुद्ध बृत्ती में जब प्रतिविंबित होते हैं, और उनके जाबारे में जो अज्ञान है, ब्रह्म है, कल्पनाये में, वो सब उनको देख करके मिठ जाते हैं, तब उसका नाम होता है ज्ञान, ज्याओं के त्याओं भगवान को जानने का नाम ज्ञान है, और हमारे लिए विशेष्ट प्रपालो, और हमारे त्यारे, भगवान के मिलने का नाम होती है, अब प्रीति विशिष्ट भगवदाकार बृति को ब्रति क के ये शास्त्रिय भातार भ्रुशिष्ट ब्रगवदा का नाम हुद भंधों कि य विशिष जत्था और अपने अंदर प्रसिदिन्वित्त करने वाली योकजिता का नाम यूग्य भृत्य मंदे काना प्रह्मा कारव से हो सब्सक्राइब करने का धर्यार को三ती वा सब्सक्राइब स्थूज उसमें भगवदाकार बृत्ती होती है और अपने इस्टदेव भगवान की प्राप्ती होती है जिसका नाम है भक्ती और विभीक पूर्वक्त प्रमाण पूर्वक्त जो प्रवृत्यों तेढयासा होती है और जैसा भगवान है तदाकार भ्रंणा कार पृत्य होती है और नार lithium जृतियों जृतियों दृतियों के विशह का बाहर हो जाने पर जो स्वयम सिद्ध तत्व है देश कारवस्ति से अपर इच्छन सजाती बिजाती स्वगत भीद रहत अपना आत्मा बस वही वही है उसके सिवाई कुछ नहीं है इसका नाम ज्यान होता है अधियसा अधन सबाएं तो फराब कर दो है वक्ति माल से चलने में भ्गोदाकार अपने भुबाद टी कि शकल अपने मन में ले आना इसका नाम भक्ति होता है और सारी शकलों को निकालके और देनن इसका नाम ज्यान होता है ग्यान प्रमाण से होता है और भनती श्रदा गोची कभी एशा fallsा जाता कि भक्ति से ग्ञान उता हो तो दोना में सถ्य है मत वो तो ऐसा है कि जैसे हाथ हमारे बारे में जानकारी प्राफ्थ करें कि मैं क्या हूँ कैसा हूँ तो जदि मैं फले मानुस निकलूँगा तो आपका मुझसे प्रेब हो जाएगा और जदि मैं बुरा निकलूँगा तो आपको हमसे अरुची हो जाएगी अफ्रेपी हो जाएगी तो भगवान को फदे मानुस के रूप में जाना उन्मे यह को है, यचिंत्यानंत कल्यान बोगण है, कहिए हृस्ती का है to होता है। सब्रूप में भगवान को जानने से उनकी खक्ति होती है। और नेरगुन उप में परवातिमा को जानने से, जब अपने को भी नरगुन जान ने हैं तो ज्ञान हो जाता है तो साधन, एक तो है गुब्रो का अखवाद करके, नरगुन सत्रों को जानजाल मुद्ण और एक बुर्बुर हटाय करके सदगुणों की स्थापना करके भगवान से मिलना तो अब एक हुआ कि सदगुणों का ज्ञान हुआ तब भगवान की भक्ती हुई तो कहेंगे ज्ञान से भक्ती हुई और एक जितनी जितनी भक्ती करोगे उतना उतना भगवान अपना ज्ञ जान देता जाएगा जैसे कोई सेवा में रहे किसी के तो जिसकी सेवा करेगा उसके दो दोस आदत स्वरूप सबका ज्यान हो जाएगा सेवा करने वाले को अपने मालिक के सुभाव स्वरूप का ज्यान हो जाएगा और नहीं होता है तो सेवा सेवत नहीं है बुर्ट नाराएंट जदी वो समझते ही नहीं है कि हमारे स्वामी को क्या पसंद है और क्या पसंद नहीं है अपनी पसंद वो लादना चाहता है तो वो सेवत नहीं है और नाराएंट जब सेवा करेगा तो स्वामी के बारे में ज्यान हो और जदी स्वामी अच्छा है उसका ज्ञान होगा, उसकी सेवा और बढ़ाएगी, इसले ज्ञान से भक्ती और भक्ती से ज्ञान, यह सगुण में दोनों होता है, और जिसको बैराग यह है, दितान तो बैराग यह है, वो अपने स्वरुप को और फुनमात्मा को भी निर्गोगूप में जानता है। इसलिए साधना की पद्दती में, शैली में तो फरक्त होता ही है। ये बात इसाबास से उत्रशक पे भास से के वो सम्हार में जहां भास समाग तो होता है। वह भगवान पराचान ने तीन चार फ़राग्राप में भक्ती और ज्यान में प्याबिद होता है तो ये किस तर से कहा है। ऐसा है कि मनुश्य जो है, जो कुषय के लिए प्रयक्न ज्यादा करते हैं। वो चाहते हैं कि कुछ हमारे पास संग्रा हो जाया है, तो उसका मैं मालिक पर जाओ। यह दे कि वो उसके किसी काम नहीं आता है। वो रही है। चाहे जितना बड़ा महल हो दिन बर में हैं, हम तो एक ऐसे महलवारे के पास जाते हैं, जिनके घर की श्टिया महराग एक सिरे से दूसरे सिरे पर ज़िद जाना होता है, तो बीच में बैठ के तब आता है। उतना बड़ा महल है। बना रहा है। अब सिरी मती जी तो कमजोर कमजोर है। नफसी की अपर लवान है। और महल बहुत बड़ा है। तब एक चाहल होता है कि हमारे पास इतना बड़ा महल है। सोते समय उनकों भी तीन हाथ के पलंग तब तीन-चार हाथ के पलंग परहिस होना प्रूद। तो लोगों का क्याल है कि हमारे पास हर वो रूप है। क्या करते हैं। खाते हैं उसको कि पीते हैं। सुप में लगे हुए हैं। यह खाएंगे यह पीएंगे का उनको चूट मुट भी ना किसी काम के भर चोड़के ठोटल में जाकर रहते हो हुआ कि वहाँ ज्यादा सर्विस मिलेगी, ज्यादा सुप मिलेगा, ज्यादा सेवा मिलेगी, वहां शराब मिलेगा, परस्ती मिलेगी, मकान अच्छा होने पर भी उटल भी जाकर रहते हैं। ऐसे ही वोगोग का सुप भोग में फसकर होुआ। और नाराइट कई लोग हैं और बोले अभी है इतना तो क्या हुआ जब इतना हो लेगा भूमा शुर्था उसने का 16,000 लड़की हमारे पास हैं तो क्या हुआ हम भोगेंगे नहीं जब एक लाक हो जाएंगे तब भोगेंगे तो वो मनोराज्य करते हैं कि एक लाक का भोग करेंगे और आज भूखे रहे जाते हैं हलवा पूरी मिलेगे तब खाएंगे और ये रोटी डाल नहीं खाएंगे तो वो लोग मनोराज्य में फंस जाते हैं ऐसे कई लोग होते हैं कई आदिते डाल देते हैं अपने इस रिष्टे में रहेंगे नाते में रहेंगे इनके साथ रहेंगे तो ये मनुष्य की आदत है अपने आपको कहीं मिली चीज का अभुमान करने की, कहीं भोगने की, कहीं अनमिली चीज के बारे में मुझोराज्य करने की और कभी अपने आदतों में इतने उलच के उसी में फसे रहने की तो मनुष्य बो नरय आगे नहीं बढ़ सकता है हजारों हजारों मनुष्य में सहस्रेशु का आप कम से कम तीन हजार को नहीं चेदिया सहस्रंच, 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 सहस्राण ते इसु तीन हजार आद्मियों में से एक आदमी सोचता है कि हम सिद्धी की प्राफ्ती के लिए कुछ यत्न करें, सिद्धी माने अंता करन की शुक्ती ही। तीन हजार में से एक आदमी चाहता है कि हमारा अंता करन इमानदार हो शुक्ती है। उसके लिए प्रहते हैं। कि यत्ताम अपि सिद्धानाम अब तीन हजार करने वालों में से किसी एक कांता करें शुक्त हो रहा है। और तीन हजार शुक्ता करें वालों में से कोई एक है जो परमात्मा को तत्तत जानता है। तो आप गिंती गिनने के चक्कर में मत पढ़िये। कम्प्यूटर से हिसाब मत सगाईए कि कितनों में एक हुआ। आप यह देखिए कि परमात्मा की ओर चलना। पहले तो मनुष्य के मन में परमात्मा की ओर चलने की इच्छे ही दुरलब है। इच्छा होने पर प्रेत्न करना दुरलब है। प्रेत्न करने पर अंता करणशुद होना दुरलब है। और अंता करणशुद होने पर परमात्मा का ज्ञान दुरलब है। माने ये बहुत दुर्लब बस्तु है, कोई सूर्मा हो, तो वो पान का भीणा ले अपने हाथ में, कि हम तो सब कुछ छोड़ करते बर्मात्मा को प्राप्त करेंगे, ये बहादरों का रास्ता है, ये ज्ञान का तूपंत, कटूर महा, तलवार की थार पे धावनों है, तो ज देखो भाई को सुनके डर गए कि राम राम इतना मुश्किल है, तो ये देखो, हम आपको सस्ता बताते हैं, बहुत सरण, अपिचेट असी पापी इभिया, सर्वे इभिया पापकरत तमहा, सर्वम ज्ञान प्लवे नईवा, बृजनम संतर इस्यसी, आओ, आओ, हमारे ज् पापी है, तो क्या हुआ, पापी है, आजा, कम सबसे बड़े पापी है, आजा, कम बड़ों से बड़े पापी है, आजा, कम उनसे भी पड़े पापी है, आजा, हमारे ज्यान की नाओ पर बैठ, और सार एक पाप को उसकी बजातित अप्तर जाएगा, जो गीता में ही बोन सुखं से शुगं में आराचाता है वो आए आपकी पलक गिनाने में मुश्किल है, लेकन घ्यार की प्राफ़ती में मुश्किल नहीं है. ऐसा जो भाशिष्ट में आता है, ये एक त्वरत की बात वो तरह के आद्मियों के लिए हैं कोतgovern के खीं, obecनु आसान इतनी आसान बात है, बस तुब हमे, गुरु जी ने हमको कुछ ठग ठग लिया जरूँ, थोड़े में हमको बगा दिया, हम महराज दूसरे महात्मा के पास गया, तो बोले अरे जहां तो बड़ा मुश्किल है भाई, तो क्या करा है महराज, जाओ दूस आला में, बारा बरस गायतर आओ, गोगर पातो हो, आख लिया, गोगर, का आप बोले अच्छा, बारा बरस के बाद अब रसोई गर में आजा, रोटी बेलो, बारा बरस होगी कर लिया, आच्छा आप उठार समालो, बारा बरस उठार समाला, महराज जब आटालीस बरस हो गया, तो गुरु जी मैं तो आपके पास ज्ञान के लिए आया था, बोले जत्व मसी, मेटा तो ब्रह्म है, और ये तो पहले दिन गूरु जी ने बिताया था, तो उसमें निष्ठा नहीं हुई, तो निष्ठा बनाने के लिए भी बहुत परिश्रम करना पनता है, तो कोई गुरलब सुन के ज्ञ पुला हुआ है, जो चायश हो आवे, क्योंकि अपने आत्मा के पास जाने में, अपने घर में गुशने में, आप जूता निकाले के न निकाले, पाव दोमें के न दोमें, आप बले लिखा हो कि बिना इजाज़त अंदर मत आईए, लेकिर अपने घर में आने में, कोई बा हाँ, एक दो एलांस्मेटे करपा करके दो में सुनी है